हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके पने यूट्यूब चैनल क्रेट पहले से तुल में मैं हूँ आपका दोस्त अतुल गोईल आज हम बात करेंगे राउट मोईल की जिसके उपर पहले भी हमने वीडियो बनाई और बताया था कि स्टोक जो है क्रेश होता हो नजर आ रह है रिसेंट लिस्टिंग थी और इसके बाद अच्छा खासा इसके मोमेंटम देखने को मिला और एक स्टोक जो है एक अच्छा खासा अप्ट्रेंड के अंदर था आप देख सकते हैं यहां पर इस टाइप से उपर जाता हूँ नजर आ रहा था जैसे ही इसने इस लाइन को ब्रेक किया यहां पर तो स्टोक जो है उपर देखे इस टाइप से नीचे आता हूँ नजर आ रहा एक जो ट्रेंड है इसका इस टाइप से दिखाई देगा आपको और जो नीचे की लाइन आप यहां पर देख सकते हैं कि यह दो सपोर्ट लाइन इसकी बन रही थी यहां पर यह जो स्टोक है निचे की तरफ आता हुआ दिखाई दे रहा था तो यहां पर देखिए और तीसरी लाइन अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पर दिखाई देगी आपको इस टाइप से यहां पर स्टोक पहले भी काफी बार आया बिकली चार्ट के उपर यहां पर फ कर रहा था तो देखेंगे सारी एहम जो सपोर्ट सी इसकी उसको इसने ब्रेक कर दिया सबसे पहली सपोर्ट थी इसको ब्रेक किया दैन इस सपोर्ट को ब्रेक किया और उसके बाद देखिए तीसरी सपोर्ट को ब्रेक किया है सपोर्ट को ब्रेक करने का मतलब यह है कि जो अनला टाइम है उसके अंदर यह जो सपोर्ट सी जो अच्छी खासी बनी होई थी अब आने ले टाइम में इसके लिए यह रिजिस्टेंस का काम करेगी जो के लिए थोड़ा सा उपर जाना टफ होता हुआ जैस्ट टाइम होता हुआ नजर आ सकता है टाइम ले सकता है और जो पूठ लो है गe 1 65 रपय के असपास यह बड़ी जो ग्रीन कैंडल है इसको अगर इस ने ब्रेक किया नीचे की साइड में जो सपोर्ट बनता है इसका आप लो प्रेक होता तो स्टौप लग आता है काफी निचे जा सकता है इस लो के उपर आपको बिलकुल नजर रखना है आज का जो अगर देखें इसका वीक का लो है 1215 रपे के आसपास और इस बड़ी वाली केंडल का जो लो है वो है 1165 के आसपास क्योंकि ये जो बड़ी केंडल होती है इनके लो तूटने काफी important होते हैं अगर तूटता है तो स्टोक जो है वीक होता हो नजर आता है तो 1165 के आ 1040 रपे तक के लेवल टेस्ट करता हुआ नजर आ सकता है तो बिल्कुल आप इनके उपर नजर रखके चलिए लगबग इन लाइन के आसपास मोजता हुआ नजर आएगा तो यहां पर डेली चार्ट के उपर भी देख लेते हैं कि इस टाइप की स्टेंथ है डेली चार्ट के लेवल देखिए इन लाइन के उपर दोनों के उपर इसने मल्टिपल टाइम जो है सपोर्ट बनाया है और यहां पर जो सपोर्ट है यह सभी के सभी तूटती हुई नजर आ रही है इन सभी सपोर्ट के निचे इसने क्लोजिंग दी है 1223 रुपे के आसपास की तो पर देखेंगे कि काफी केंडल सा है और यहां पर कोई बी रिकवरी का चांस इस नहीं लिया यहां से जुरूर्ट इस टाइप से उपर जाता हुँ नजर आता हुँ नजर आता चार्ट पर बट जैसे इसको ब्रेक किया तो जाक काफी वीक हुआ है तो निचे के लैवल 1165 वो candle आपको दिखाई थी बिल्कुल उसको और नजर में रखिए अगर उसका low break होता तो 140 से लेके 1060 के लेवल से टेस्ट करता हो नजर आ सकता है उपर के लेवल के लिए सबसे पहले इसको तो इस लाइन के उपर ही जाना जरूरी है अगर इस लाइन के नीचे आपने आपको मेंटेन करता है तो स्टोक और भी जारा भी हो सकता है अगर आप इसमें किसी भी टाइप की ट्रेडिंग दे इनिवेस्टमेंट कर रहे हैं तो लेवल्स को नोट करके रखिए और ट्रेंड लैन्स को ड्रो करके रखिए तब ही आप शेयर मार्केट में पैसा कमा पाएंगे थैंक्यू धन्यवाद